किसानों का रेल रोको आंदोलन का 10वां दिन है। इन 10 दिनों में प्रभावित रेलगाड़ियों की संख्या हर रोज बढ़ती जा रही है, जिससे रेल यात्रियों को काफी परेशानी हो रही है, क्योंकि किसानों के रेल रोको आंदोलन के कारण एक तरह जहां रद्द ट्रेनों की संख्या बढ़ रही है, वहीं दूसरी तरफ कई ट्रेनों को डाइवर्ट भी किया गया है। इससे 1657 ट्रेनें प्रभावित हुई हैं। 341 मेल एक्सप्रेस, 412 पैसेंजर ट्रेन रद्द हुई है। कई ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट भी किया गया है। कुछ ट्रेनों के रूट भी बदल दिए गए हैं। ट्रेन का इंतजार कर रहे रेल यात्रियों का कहना है कि वे स्टेशन पर गुरुवार से बैठे हैं। पूछताछ केंद्र पर ट्रेनों के आने की सही जानकारी नहीं मिल रही, जिससे वो बेहद ही परेशान हो चुके हैं।
कल सुबह से बैठे हैं सर यहाँ, नहीं कल 3 बजे के, और 4:55 का टाइम था ट्रेन का। <clears throat> सारी रात में नहीं आई और अब तक बैठे हैं। इंक्वायरी पूछते हैं, 1 घंटे का टाइम देते हैं बस। बाकी परेशानी काफ़ी है, क्या बोलने इससे ज़्यादा। बस आप खुद देख रहे हो, यहाँ सारे यात्री बैठे हैं। पता नहीं सर ऐसे कौन बताता है। वैसे तो ये किसान आंदोलन की वजह से रूट बंद है और इसको इधर दूसरे रूट से लेके आया जा रहा है ट्रेन को, इसी वजह से शायद लेट है।
मोहम्मद कलीम जी। कल हम 2 बजे से यहाँ बैठे हैं सर ट्रेन के वास्ते। हमको ट्रेन बुकिंग है, रात <clears throat> AC वाला टिकट लिया हुआ है, वो भी नहीं आ रही गाड़ी अभी तक। और कहते हैं कुछ नहीं, कहते 2 घंटे के बाद रहे, 3 घंटे के बाद आ रहे, 2 घंटे के बाद आ रहे, वो खाली टाइम दे रहे हैं हमको, ये कुछ बता नहीं रहे हैं कि रद्द कर दिया हमने, क्या कर दिया, यही बस।
इधर प्रभावित गाड़ियों की संख्या बढ़ने से खुद रेल अधिकारी भी परेशान हैं और वे रेल यात्रियों से 139 नंबर पर कॉल कर रेलवे स्टेशन पर आने की अपील भी कर रहे हैं, जिससे उन्हें दिक्कत ना हो।
जो हमारा रिजर्व सेगमेंट है उसे हम बल्क SMS के थ्रू भी जानकारी उपलब्ध करवा रहे हैं। नहीं देखिए, 139 नंबर पे केवल आप कॉल ही नहीं कर सकते हैं। आप उसमें अगर आप अपनी ट्रेन का नंबर या PNR number डाल के SMS करते हैं तो आपको तुरंत SMS के थ्रू ही रिप्लाई आ जाता है। तो इसी इंटीग्रेशन जो है हमारा पैन इंडिया जो हेल्पलाइन नंबर 139 है।
बहरहाल मामला जो भी हो, लेकिन जिस प्रकार किसानों का आंदोलन तेजी से बढ़ रहा है, उससे आने वाले समय पर रेल यात्रियों को कोई राहत नहीं मिलती नजर आ रही है। इसलिए आवश्यक है कि यात्रियों के लिए कोई अन्य विकल्प की व्यवस्था की जाए, जिससे उनकी समस्या का समाधान हो सके। SuryaSamachar के लिए ambala से नरेश सैनी की रिपोर्ट।